Hello students, welcome to our channel. तो बच्चों बस आप सबका हमारी GUJCET 2023 की जो योद्धा बैच है उसमें स्वागत है। और बच्चों आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं फुल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री चैप्टर 10 से स्टार्ट करके चैप्टर 13 तक लास्ट थ्री इयर्स के गुजसेट के जितने भी सारे मस्त वाले इंपॉर्टेंट पीवाईक्यूज है वो सारे पीवाईक्यूज उनके साथ ऊपर नीचे के आगे पीछे के सारे कॉन्सेप्ट रिवाइज करेंगे। बहुत सारी चीजें आपको एक साथ रिवाइज हो जाएगी। तो यार बस जो बच्चे कोई कोर्स या कोई ऑफलाइन कोचिंग या कोई स्कूल इतना अच्छा एफर्ट नहीं कर नहीं कर सकते, उनको बस हेल्प करने के लिए हमने ये पूरी योद्धा बैच स्टार्ट की है। शायद कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं कि डायरेक्टली इसी वीडियो पर आए। तो बच्चों इसके पहले हमने चैप्टर वन टू नाइन तक का थ्री थ्री चैप्टर्स के स्लॉट में सारी चीज़ें खत्म कर दी। अभी ये हमारा महा लेक्चर होने वाला है फुल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। इसके बाद अभी फिर जो भी मिसलेनियस जो चैप्टर्स है आपके चैप्टर थर्टीन सॉरी फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन उसका भी एक छोटा सा हम वीडियो बना देंगे। तो बस ऐसे करके हम पूरी योद्धा बैच गुजसेट की आपकी जो एग्जाम है इस मंथ के एंड से पहले खत्म करने की पूरी कोशिश करेंगे, राइट। चलिए बच्चों, तो अभी चैप्टर टेन इलेवन जो भी हमारा था ट्वेल्व थर्टीन उसमें सबसे पहले हमारे पास यहाँ से क्वेश्चन है, how many optically active isomers are possible in the compounds having formula C four H nine B R. अच्छा बच्चों, ऑप्टिकली एक्टिव पूछा है, ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर्स हमें फॉर्मूला दी हुई है, इसके ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर्स कितने बन सकते हैं? तो थोड़ा इस चैप्टर को याद करो। ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर्स मतलब कि ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स वो होते हैं जिनमें there must be minimum a single, कोई एक तो कायरल कार्बन होना चाहिए। तो अच्छा, इनके स्ट्रक्चर्स बनाते और उनमें देखते हैं कि कहां पर एक या दो जो भी हो कायरल कार्बन पॉसिबल है। सबसे पहले सी फोर एक सिंपल सा स्ट्रक्चर बना देते हैं। सबसे पहले ये C H three C H two C H two C H two B R, right. यहां पर चार कार्बन, नौ nine oxygen and B R, लेकिन ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होने वाला है। चलिए उसके बाद कोई कायरल कार्बन नहीं है। उसके बाद मैं ऐसा करता हूं सी एच थ्री, अभी बी आर को यहां पर ले लेता हूं, ये मेरा हो गया बी आर, उसके साथ ये C H two C H three, right. अच्छा, तो यहां पर ये वाला जो कार्बन है बच्चों, yes it is optically, sorry it is a chiral carbon, so compound is optically active. चलिए और कुछ इसकी चीजें अलग अलग बनाने की कोशिश करते हैं। यहां पर मैं चार कार्बन जो भी हमारा है सी एच थ्री, यहां पर भी और देखो बी आर को कहीं पर भी और जगह पर साइड चेन में ले जाएगा ऐसा पॉसिबल नहीं है। इस बी आर को मैंने इस तरफ रखा है, यहां पर ले जाऊंगा तो सेम ही बनेगा, इस तरफ से टू ब्रोमो बनेगा। तो मैं क्या करता हूं, बी आर को ऐसे एंड पर ही रखता हूं। देखो C H three C H two C H और सॉरी, चलो यहां पर पहले हम ऐसा करते हैं सिर्फ कार्बन लगा देते हैं तो हाइड्रोजन ऑटोमेटिक फिर लास्ट में बैलेंस कर देंगे। ये देखो कार्बन कार्बन कार्बन, तीन कार्बन, ये एक बी आर और एक सी एच थ्री, मैं मतलब एक कार्बन यहां पर ले लेता हूं, और यहाँ पर एक सिर्फ हाइड्रोजन और ये सी एच टू। ओके, ये वन टू थ्री हुआ कार्बन। चलिए इससे कंपाउंड दोनों से अलग ही है, अलग ही है, लेकिन यहाँ पर बच्चों कोई कायरल कार्बन प्रेजेंट नहीं भाई साहब। इस कार्बन के साथ दो सी एच थ्री है, यहाँ पर दोनों हाइड्रोजन है, तो यहाँ पर भी कोई कायरल कार्बन प्रेजेंट नहीं है। इसका और कोई आइसोमर बन सकता है कैसे भी करके। चलिए तीन कार्बन एक लाइन में हमने लगा दिए, और कोई मुझे ऑप्शन नजर तो नहीं आ रहा, ऐसा हो सकता है शायद, हाँ जिस कार्बन पर, अच्छा चलिए फोर्थ ऐसा हो सकता है शायद, एक दो सॉरी, हाँ चलिए ये, ये तीन कार्बन एक साथ, बी आर यहाँ पर और सी एच थ्री, अच्छा सी एच थ्री। ओके चलो अभी यहां पर भी देखो, यहां पर भी कोई कायरल कार्बन नहीं है। तो देखो एक कंपाउंड ऐसा जहां जिसके पास एक कायरल कार्बन है, तो जनरली बच्चे अक्सर आप आंसर जल्दी जल्दी में एक लिख देते हो, लेकिन how many optically active isomers, अच्छा ऑप्टिकली एक्टिव, तो यहां पर हम सबको पता है ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर्स के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है बच्चों, क्या ऑप्टिकली एक्टिव के लिए हमारे पास ये फॉर्मूला है टू रेस टू एन वाला, याद हो गया आपको? हाँ two raise to N, so यहां पर two raise to one, so overall final answer is a two. तो यहां पर आपका आंसर बनेगा बी बॉम्बे। एक ही सिर्फ ऐसा कंपाउंड है जहां जिसके पास एक optically active sorry chiral carbon है, और ऑब्वियसली इसके ऑप्टिकली एक्टिव कितने बनेंगे, दो बनेंगे। ओके चलिए अभी आगे बढ़ते। अच्छा एक आपको पार्ट दिया है, what is the R dash in the above reaction. Reaction को देखकर बच्चों एना ईथर, इससे पता चलता है कि this is a Wurtz reaction. अच्छा और एक अच्छी वाली बात बताओ, 2000 ये 2020 फिर 2023, यस हाँ ये GUJCET 2020 में तो आया था, उसके साथ साथ गुजरात बोर्ड 2023 में हमने साथ में लिखी दिया है, exact copy to copy word to word यही क्वेश्चन रिपीट हुआ था। जो क्वेश्चन 2020 गुजसेट में आया था सेम क्वेश्चन 2023 गुजरात बोर्ड में। मतलब ये गुजरात बोर्ड और गुजसेट के एग्जामिनेशन ये ऐसे कि भाई ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप के, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, तो कभी गुजसेट के क्वेश्चन गुजरात बोर्ड में, कभी गुजरात बोर्ड के क्वेश्चन गुजसेट में। तो देखो मस्त वाला क्वेश्चन है, हम सबको पता है कि वुड्स रिएक्शन में कार्बन बच्चों क्या होता है, डबल होता है। तो यहां पर जो रिएक्शन है फाइनल प्रोडक्ट देखिए टू थ्री डाई मिथाइल ब्यूटेन, बहुत ही इजीली हो जाएगा टू थ्री डाई मिथाइल ब्यूटेन। तो देखो ऐसे होता है ये C H three C H C H three C H C H three C H three, right. ये टू थ्री और ये टोटल आपका टू थ्री डाई मिथाइल ब्यूटेन। अच्छा आप सबको पता है कि जनरल रिएक्शन वुड्स का जो होता है वहां पर दो आर पार्ट कनेक्ट होता है। हम जनरली लिखे तो ऐसा होता है कि भाई two times two moles of R C L plus Na, तो यहाँ से जो दो आर वाले पार्ट होते हैं वो एक दूसरे के साथ कंबाइन होते हैं, और साथ में अगर बैलेंसिंग के लिए मैं यहाँ पर भी टू रख देता हूं तो ये बनता है हमारा टू NaCl। ये जनरल रिएक्शन है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर जो भी चीज बनती है तो बस वैसे ही देखिएगा आप, यहाँ से अगर मैं एग्जैक्टली सेंटर से यहाँ से इसको ब्रेक करता हूं तो left side and right side part is a R part, right, this is your R part, this is your R part. तो यहाँ पर जो भी आर डैश को या आर को जो भी पार्ट है ये है C H three C H C H three, और इसे हम कहते हैं आइसोप्रोपाइल, राइट। तो answer is A, R dash is this isopropyl वाला पार्ट। अच्छा सा क्वेश्चन था। चलिए अभी और आगे कुछ हमें चीज दी, in which type of halide based on position of chlorine. यहां पर जो क्लोरीन की पोजीशन है इसके बेस पर आप इसको क्या कहना चाहेंगे। अच्छा लिखते हैं, देखिए C H three C H double bond C H, उसके बाजू वाले कार्बन पर क्लोरीन है और एक सी एच थ्री यहां पर है, एक सी एच थ्री यहां पर है। तो बच्चों हम सबको पता है कि देखो ये आपका ये वाला जो कार्बन है इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, यस, उसके साथ चारों के चारों जो भी बॉन्ड्स जुड़े all they are the single bonded, so it is a sp3। अच्छा sp3 के साथ बाजू में दो sp2 है, या तो कह सकते हैं कि दो कार्बन जो है वो डबल बॉन्डेड है, तो याद करो sp3 उसके साथ डबल बॉन्ड, तो आपका आंसर होता है एलाइलिक। यस बच्चों, और हाँ कुछ बच्चों को ऐसा भी हो सकता है कि सर ये सारे कॉन्सेप्ट हमें याद नहीं है, थोड़े बहुत भूल चुके हैं, तो डोंट वरी, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये जो है पूरा गुजसेट का सेशन है, यहाँ पर टॉपिक वाइज सीक्वेंस में इतना हर टॉपिक के दो चार दो चार क्वेश्चंस करेंगे, हर टॉपिक को डेप्थ में पढ़ेंगे, ऐसे नहीं हो सकता क्योंकि ये PYQs है। अगर आपको समझ लो कि भाई चैप्टर नंबर 10 या 11 या 12 या 13 अच्छे से पढ़ना है, तो हमने हमारे चैनल पर इसके लिए पूरी एमसीक्यू सीरीज करके ऑलरेडी वीडियोस बना के रखे। मैं सभी बच्चों को रिक्वेस्ट करूंगा, सभी बच्चों को कहूंगा एक बार जाकर भी आप उस वीडियो को देखना, आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट ना हो जाए तो मुझे बताना। समझ लो वहां पर हमने चैप्टर नंबर 10 के लिए ऐसा कि अभी कोई एक टॉपिक है तो उसके दो चार पांच अलग अलग तरह के हर क्वेश्चन ऐसे हर एंगल से क्वेश्चंस लिए हुए ताकि वो टॉपिक आपका परफेक्ट कंप्लीट हो जाए। अगर कोई जगह पर बॉइलिंग पॉइंट का टॉपिक है तो मतलब बॉइलिंग पॉइंट का ऊपर नीचे आगे पीछे किस तरह से हर टाइप के क्वेश्चंस वो लोग पूछते हैं, तो हर वो चीज उसमें कवर करने की, और वहां पर हर एमसीक्यू को कोई टाइम लिमिट नहीं है भाई, समझ लो वहां एज ए एग्जाम्पल मैंने उस उस चैप्टर के 20, 25, 30 कोई भी क्वेश्चंस डिस्कस, लेकिन एक क्वेश्चंस को इतना डेप्थ में हम ले गए, वहां पर कोशिश ये है कि भाई उस एक वीडियो से उस चैप्टर के सारे कॉन्सेप्ट आपके कवर हो जाए। तो आपके अगर कॉन्सेप्ट वीक है तो उस वीडियोस को सभी एक बार आप देख लीजिएगा, राइट। तो वहां पर ये सारी चीजें बहुत डिटेल में पढ़ाई है, क्या आपको याद करना है, क्या नहीं करना है, कैसे एलाइलिक, उनकी डेफिनेशन वगैरह सब कुछ डिटेल में दिया है। ओके, चलो अभी आगे जाएं यहाँ पर।
What is a A in the following reaction. अक्सर बहुत सारे बच्चे इतने बड़े बड़े जायंट स्ट्रक्चर और जैसे बेंजीन और मतलब आप जब इसका रियल में गुजसेट का पेपर देखेंगे तो ऑब्वियसली वहां पर स्पेसियस ज्यादा रहता है, साइड में आपको रफ वर्क करने की जगह मिलती है, तो मतलब इतना बड़ा क्वेश्चन होता है। और जैसे ही क्वेश्चंस देखते और भाई साहब इतना बड़ा क्वेश्चन है, मतलब ये यार जेई नीट लेवल का होगा। काफी सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो यहाँ पर एच सी एल में हम सबको पता है H plus C L minus, right. अभी अब बच्चों आप सबको मार्कोनिको का रूल पता है, यस, नेगेटिव पार्ट जो भी है आपका, it is a combine with the carbon, ये जो डबली बॉन्डेड कार्बन है, इथेनेलिक डबल बॉन्ड ऐसा कहते हैं, तो combine with the carbon having less number of hydrogen, तो क्लोरीन जाएगा आपका यहां पर एंड ऑब्वियसली हाइड्रोजन जाएगा आपका यहां पर। मतलब आपकी प्रोडक्ट देखो तो कहां पर ऐसा क्लोरीन अटैच है, ये रहा आपका प्रोडक्ट। तो अकॉर्डिंग टू मार्कोनिको लिख देना आप, according to Markovnikov rule, okay, according to Markovnikov rule. चलिए अभी आगे बढ़े। Which would undergo SN1 reaction fastest of following, मतलब ये जो सारे ऑप्शंस इनमें से SN1 सबसे फास्टेस्ट कौन देता है, तो obviously we all know that fastest देता है थ्री डिग्री वाला, राइट, थ्री डिग्री कार्बोकैटायन जहां पर बनता है। तो देखो यहां से थ्री डिग्री कौन होगा, ये क्लोरोमीथेन, ये वन डिग्री होने वाला है, फिर ये two chloro three methyl, two bromo three methyl, two bromo two methyl. अच्छा देखो अभी सभी के स्ट्रक्चर्स थोड़े आपको बनाने पड़ेंगे। यहां पर ये तो चलो गया, अभी जो भी आपका ऑप्शन बी है बढ़िया सा two bromo three methyl butane, structures जल्दी जल्दी में अच्छे से कैसे बनाते देखो ब्यूटेन है तो वन टू थ्री फोर कार्बन ऐसे लिखो, फिर सेकेंड वाला जो भी कार्बन है वहां पर बी आर लगा दो, थर्ड वाला जो भी कार्बन है वहां पर आप क्या लगा दो, मिथाइल। बस हाइड्रोजन बैलेंस करने की जरूरत नहीं है, रफ वर्क है तो आप बस ऐसे ही छोड़ देना एग्जाम में, राइट। ऑप्शन बी के बाद उसके बाद ऑप्शन सी, चलिए two chloro three methyl butane exactly same ही होगा, one two three four, sorry last line, हाँ वहां पर टू क्लोरो तो ये रहा क्लोरो, ये रहा आपका methyl, okay. And the last one is the option D, क्या है, two bromo two methyl propane. अच्छा प्रोपेन मतलब वन टू थ्री कार्बन, सेकेंड वाले कार्बन पर ही क्लोरीन, सेकेंड वाले कार्बन पर ही मिथाइल, ओके। चलिए अभी बच्चों देखो मैंने बताया कि जो आपका एस एन वन है, तो एस एन वन के लिए जो रेट का रीजन वो three degree, two degree and one degree, ये है रेट ऑफ द रिएक्शन. अच्छा तो यहां पर थ्री डिग्री देखो, मतलब halogen containing carbon is a three degree, halogen containing carbon is a 2 degree, दूसरे दो कार्बन के साथ जुड़ा, halogen containing carbon is a 2 degree, right. तो यहां पर देखो ये आपका आंसर हो जाएगा डी। मैंने आपको शॉर्टकट टेक्निक ट्रिक वाले पार्ट में आपको सबको सिखाया हुआ है कि देखो जब भी आपको प्रोपेन दिखे एंड सेंटर वाले कार्बन पे टू टू आया तो समझ लेना कि ये 3 डिग्री है। अच्छा, इसी क्वेश्चन को थोड़ा ट्विस्ट करके थोड़ी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के साथ सिखाता हूं। अगर आपको ऐसा पूछा हो कि ये जो चार ऑप्शन है उनको असेंडिंग डिसेंडिंग में अरेंज करो, तो भाई साहब सबसे ज्यादा यहां पर जो होगा वो ऑप्शन डी है आपका। उसके बाद यहां पर दोनों 2 डिग्री है, तो देखो 2 डिग्री दोनों, लेकिन एक के पास क्लोरीन है, एक पर यहां पर बी आर है, तो दोनों में से कौन सा बॉन्ड इजीली ब्रेक होगा? जो बॉन्ड, वही बॉन्ड जिसकी बॉन्ड लेंथ ज्यादा हो, मतलब कि कार्बन एंड बी आर वाला बॉन्ड लेंथ थोड़ा ज्यादा होता है compare to carbon and chlorine. तो यहां पर बी, उसके बाद बॉम्बे रहता है, उसके बाद Calcutta, and last is your एक chloromethane due to it is a 1 degree. Okay, तो दोनों तरह से सब कुछ आपको करवा दिया। चलिए अभी आगे बढ़े। अच्छा, how many number of sigma and pi bonds in DDT respectively? यार ये तो ईयर एंडिंग तक हर बच्चे को याद हो जाना चाहिए। आप डीडीटी का स्ट्रक्चर देखेंगे 29 6, बहुत बार हमारे बहुत सारे वीडियोस में मैंने आपको सिखाया हुआ है। डीडीटी का स्ट्रक्चर देखेंगे तो 29 एंड 6 याद कर लेना, right. Okay, which of the following undergoes SN2 reaction most readily? अच्छा, SN2 इनमें से सबसे फास्ट कौन देता है? अच्छा, आप देखेंगे SN2, तो SN2 जो भी है उसके लिए रेट का क्या है फॉर the SN2 क्या है? 1 डिग्री सबसे ज्यादा, उसके बाद 2 डिग्री, उसके बाद 3 डिग्री। यस, तो यहां पर देखिएगा, देखो यहां पर सबकी सबसे ज्यादा बल्कि, मतलब आप सिंपली ऐसा कह सकते हैं कि ये सारे बल्कि ज्यादा है, सबसे लेस बल्कि है, सबसे लेस क्राउडेड, छोटा सा प्यारा सा नन्ना सा, दिखने में थोड़ा सा सिंपल सा, राइट, कौन है? तो भाई साहब ये देखो, इस कार्बन के साथ एक पूरा C six H five मतलब बेंजीन रिंग है, एक तरफ सी ए थ्री और एक तरफ बी आर है। इस कार्बन पर दो दो बेंजीन रिंग, मतलब ये तो गया। इस कार्बन पर दो बेंजीन रिंग और एक और सी एच थ्री है, लेकिन ये देखो इस कार्बन पर सिर्फ एक बेंजीन रिंग एंड दो हाइड्रोजन है। सारे के सारे गंदे कंपाउंड है, लेकिन इनमें से भी थोड़ा बहुत भी अच्छा वाला कौन सा है? ये वाला। हाँ, कुछ कुछ जगह पर कुछ बुक्स में, क्योंकि ये बहुत ही मतलब ये 2022 में कुछ बुक्स में अगर गलती से यहाँ पर एस एन वन है, शायद मेरी भी प्रिंटिंग मिस्टेक हो सकती है या मेरे भी देखने में प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन अगर समझ लो दोनों तरह से इस क्वेश्चन को देख सकते हैं, एस एन टू है तो आपका आंसर डी होगा, अगर एस एन वन है तो मोस्ट क्राउडेड देखना है, तो देखो ये वाला कार्बन के साथ एक दो बेंजीन रिंग और एक सी एच थ्री, तो मोस्ट क्राउडेड मतलब कि यार ये सबसे ज्यादा स्टेबल होता है, राइट। तो ये आंसर सी, कब? जब एस एन वन पूछा हो तो। ओके, चलो आगे जाए।
One mole of metal M react completely with alcohol to give 1.5 moles of H2, then what will be the valency of metal M? हमारे टेक्स्ट बुक में ये जो रिएक्शन है मेटल फॉर्म विथ अल्कोहल की, वहां हाइड्रोजन मेटल उसका अल्कोहल के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है। ये वाले जो रिएक्शंस है ना वो आपको सोडियम एंड एल्यूमिनियम के दोनों के रिएक्शन दिए। एक जनरल रिएक्शन लिखकर दिखाता हूं, देखिए ये आपका ऐसा रिएक्शन कुछ है, आर ओ एच अल्कोहल का अगर मैं सोडियम के साथ रिएक्शन करवाता हूं तो यहां पर बनता है अल्कोहल ओ एंड ये ओ माइनस रहता है और इसके साथ Na plus जुड़ता है, और ये जो हमारा एक हाइड्रोजन निकला यहां से वो as a hydrogen gas one by two H two करके निकलता है। इसी तरह से अगर एल्यूमिनियम के साथ हम रिएक्शन करवाते हैं तो आर ओ एच एल्यूमिनियम। अच्छा, यहां पर बैलेंसिंग के लिए हमको थ्री मोल्स लेने पड़ेंगे। क्यों भाई साहब? क्योंकि एल्यूमिनियम के ऊपर चार्ज प्लस थ्री रहता है। तो देखो ये थ्री मोल्स ऑफ ये आर ओ माइनस, सॉरी हाँ एक सेकेंड, ऐसा करेंगे वो रुको, हाँ ऐसा लिखना पड़ेगा इस तरह से, आर ओ माइनस जो है थ्राइस रहेगा एल्यूमिनियम के साथ। अच्छा देखो अभी यहां पर हाइड्रोजन कितने हैं, तीन हाइड्रोजन, तो इससे ऐसा लिख सकते हैं three by two H two और इतने वाले पार्ट को one point five moles of hydrogen. तो ये जो एल्यूमिनियम है इसकी वैलेंसी क्या है, ऑब्वियसली आप देखो ये रिलेशन है, अगर यहां पर चार्ज प्लस वन है तो ये वन, और यहां पर अगर एल्यूमिनियम को देखेंगे तो एल्यूमिनियम के ऊपर यहां पर चार्ज रहता है प्लस थ्री, तो ऑब्वियसली यहां पर भी प्लस थ्री तो यहां पर भी थ्री। समझ में आया कुछ रिलेशन समझ में आ रहा है? तो यहां पर 1.5 मोल्स हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है, तो जो मेटल है वो आपकी एल्यूमिनियम की तरह कोई भी मेटल हो सकती है कि जिसके ऊपर भाई साहब चार्ज या वैलेंसी जो भी कहो वो उसकी थ्री रहती है। ओके चलो, which of the following is highest boiling point. अच्छा ये वाला जो क्वेश्चन है वो चैप्टर 10, 11, 12 तीनों को कंबाइन करके भी वो लोग पूछ सकते हैं। यहां पर देखो ये नॉर्मल ब्यूटेन है, फिर इथॉक्सी इथेन है, फिर पेंटेनाल अल्डिहाइड है और यहां पर एक अल्कोहल है। तो बॉइलिंग पॉइंट का पूरा डेप्थ में हमने बहुत सारे वीडियोस में समझाया हुआ है, आप सबने भी टेक्स्ट बुक में पढ़ा होगा। सबसे ज्यादा होता है बच्चों कार्बोक्सिलिक एसिड, उनके बाद अल्डिहाइड सॉरी अल्कोहल, फिर कीटोन, फिर अल्डिहाइड और फिर पीछे बहुत ही लास्ट में इथर एंड हाइड्रोकार्बन्स रहते हैं। तो ऑब्वियसली यहाँ पर देखो कार्बोक्सिलिक एसिड तो है नहीं, नहीं तो आंसर कार्बोक्सिलिक एसिड होता। अभी हमारा यहाँ पर अल्कोहल है तो आंसर आपका डी हो जाएगा।
अच्छा, from the following IUPAC name of the compound. अच्छा, इस कंपाउंड का आईयूपीएसी जो नेम है वो नेम क्या बनेगा? देखो यहां से हम स्टार्ट करेंगे, ये वन, ये टू, तो ये देखो इतना जो पार्ट है आपका इस वाला, इसका नेम बनेगा वन वन डाई मिथाइल, और ये वाला जो पार्ट है इसका बनेगा इथॉक्सी, टू इथॉक्सी। तो अल्फाबेटिकली देखें तो E comes first compare to M, that's why name is a two ethoxy one one dimethyl cyclohexane. अच्छा, कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे कि वो क्या करेंगे, नंबरिंग यहां से स्टार्ट करेंगे वन एंड टू। तो देखो आपका जो भी ये आईयूपीएसी नेमिंग का रूल है कि लोएस्ट सेट जो है ना, यहां पर अगर मैंने ऐसे नंबरिंग किया तो सेट ऐसा बनता है वन वन टू। अगर मैंने ऐसे एंटी क्लॉकवाइज नंबरिंग किया होता तो वन फिर टू टू डाई मिथाइल होता। तो इन दोनों में लोएस्ट सेट कौन सा, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़े थे भाई, टर्म बाय टर्म इनको कंपेयर करना है। तो यहां पर वन वन फिर वन और टू, तो यहां पर one is a smallest number. तो लोवेस्ट सेट रूल ये कहता है कि आपको जो भी नंबरिंग करना है, जिस भी एंड से नंबरिंग करना है, जहां से भी स्टार्ट करना है करो, लेकिन नंबरिंग में जो भी बन रहा है वो सेट आपका कैसा बनना चाहिए, लोवेस्ट सेट होना चाहिए। आ, काफी बेसिक से आईयूपीएसी पढ़ा है, अगर आईयूपीएसी भी नहीं आता है तो उसके लिए भी वीडियोस हमने अपलोड करके इलेवन स्टैंडर्ड वाले रखे हुए, वो भी देख लेना, राइट। तो यहाँ पर वन इथॉक्सी नहीं बनेगा, two ethoxy is your answer. चलिए, which compound having maximum value of PK. हाँ, इस तरह के क्वेश्चन में बहुत बच्चे मिस्टेक करते हैं। मैक्सिमम पीके मतलब वीकेस्ट एसिड स्ट्रेंथ, मैंने बताया हुआ था, इसका रिवर्स लिखना होता है। मैक्सिमम पीके मतलब कि आपको वीक एसिड या सबसे वीकेस्ट एसिड कौन सा है वो आपको पता करना है। देखो यहां पर हर जगह पर ये NO2, NO2 मतलब ऑर्थो पर NO2 है, मेटा पर NO2 है एंड पैरा पर NO2 है। जो भी आपका फिनॉल है वहां पर शायद ऑर्थो, मेटा या पैरा कहीं पर भी आपका NO2 हो तो उन सभी की एसिडिक स्ट्रेंथ फिनॉल से ही तो ज्यादा रहती है। तो एसिड स्ट्रेंथ में आप सबको पता है कि भाई एसिड स्ट्रेंथ में रूल क्या है। अच्छा, जो भी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, मैंने आपको याद करवाया, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप क्या करते हैं बोलो तो, डिक्रीज एसिड स्ट्रेंथ, ये सारी चीजें लिखवाई हुई है। एंड इलेक्ट्रॉन अगर विड्रॉइंग ग्रुप है तो दे Increase acid strength. ये सारी चीजें आपको बहुत बार बहुत बार इन सारे वीडियोस में लिखवाई हुई है, तो यहाँ पर ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, राइट। आप सबको सब कुछ पता होता है। तो यहाँ पर आंसर होता है आपका डी, फिनॉल। अच्छा, which reagent is used to convert allyl alcohol to propane. हाँ, यहाँ पर अल्कोहल को अल्डिहाइड में कन्वर्ट करना है। अच्छा, तो कौन सा होगा? ये देखो, ये आपका जो डाइबल एच वाला पार्ट है ना, वो नहीं होगा, ये आपका PCC is a best reagent, right. यहाँ पर ओजोनोलिसिस होगा तो सबसे नहीं होगा, पीसीसी इज अ बेस्ट, जिसको हम अल्कोहल को अगर अल्डिहाइड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो best reagent is a PCC. From the following reaction which reaction does not give benzene. अच्छा, कहां पर बेंजीन नहीं बनता है? Soda lime. सोडा लाइम ऐसी चीज है जहां पर डीकार्बोक्सिलेशन होता है, मतलब ये पूरा पार्ट यहां से रिमूव हो जाता है आपका, ये पूरा पार्ट, और यहां पर सोडा लाइम का भी जो Na वो रहता है, वो NaO सब कुछ मिलाकर Na2CO3, और यहां पर ये C6H5 में एक हाइड्रोजन ऐड होकर वो बेंजीन बनता है। कैसे देखो, ऐसे ये NaOH प्लस एक्स्ट्रा होता है CaO, तो ऐसे रिमूव होता है ये पूरा पार्ट, हाइड्रोजन को छोड़ के ये पूरा बनता है Na2CO3। अब ये जो हाइड्रोजन बचा वो बेंजीन के, सॉरी फिनाइल, ये C6H5 है तो वहां पर C6H6 बनता है और साइड में निकलता है आपका Na2CO3, राइट. फिर यहां पर देखो ये आपका बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड है, वहां पर उसका रिएक्शन H3PO3 ले लेते हैं, H3PO3 के साथ होता है, तो वहां पर भी चैप्टर नंबर 13 लिख लेना, ये है चैप्टर नंबर 13 का रिएक्शन। क्या हो गया भाई? हाँ, चैप्टर 13 में दिया हुआ कि यहां पर भी बेंजीन बनता है, H3PO3 convert होता है H3PO4 में। अच्छा, ये तो 11 स्टैंडर्ड का काफी फेमस रिएक्शन है जिंक डस्ट वाला, यहां पर भी आपका बन जाएगा C6H6 benzene. यहां पर देखो फिनॉल का क्रोमिक एसिड के साथ रिएक्शन करवाते हो तो फिनॉल का अगर ऑक्सीडेशन करते हैं स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से, तो आपको पता होना चाहिए कि वो वाली प्रोडक्ट बनती है, वो वो वाली कौन सी, ये ऐसी, ये बेंजीन रिंग, ओके, फिर यहाँ double bond oxygen, double bond oxygen, benzoquinone वाला, याद हो गया? हाँ, this is the oxidation of phenol. तो फिनॉल के ऑक्सीडेशन से ये बनता है, लेकिन हमें तो पूछा था बेंजीन, तो यहां पर दिस इज योर आंसर के जहां पर प्रोडक्ट में फिनॉल सॉरी बेंजीन नहीं बनता है। ओके, चलिए, what is X in this reaction? गंदा वाला क्वेश्चन 2020 में एंड 2022 में दोनों में आया था। फिर से बताता हूं कि जब भी आप गुजसेट का पेपर देखेंगे इतना बड़ा सा आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, डर जाएंगे क्वेश्चंस को देखकर ही कि क्या होता है। लेकिन याद करो, मैंने बहुत बार अलग अलग स्टाइल से आपको याद करवाया। किसी का भी रिडक्शन करेंगे तो प्रोडक्ट 1 डिग्री अल्कोहल और कीटोन का करेंगे तो 2 डिग्री अल्कोहल। मतलब कि यहां पर देखो अल्कोहल, ये आपका जो कीटोन वाला पार्ट है, और ये देखो NaBH4, तो NaBH4 वाला पार्ट है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हो कि उनको ये समझ में आ जाएगा कि हाँ sir NaBH4 is a reducing agent, ketone वाला जो भी पार्ट है उसका रिडक्शन करके उसे OH में कन्वर्ट करेगा। तो देखो यहां पर तो कीटोन एज it is रहता है तो ये नहीं होगा, OH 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 हो गया। सर उसके बाद हमें ये डाउट है कि इस वाले पार्ट का कुछ भी नहीं होगा, तो भाई साहब नहीं होगा, क्योंकि हमने उस चैप्टर में पढ़ा था, चैप्टर नंबर आपका था 11, वहां पर टॉपिक है आपका रिडक्शन, और वहां पर हमने आपको सिखाया था अगर अल्डिहाइड है एंड आपका कीटोन है तो उसके लिए रिड्यूसिंग एजेंट आपका होता था NaBH4, लेकिन अगर आपका कार्बोक्सिलिक एसिड है या तो भाई साहब आपका एस्टर है, राइट, अगर ये दो है तो इनके लिए थोड़ा कॉस्टली वाला LiAlH4 use होता था। NaBH4 is unable to reduce this two, इन दोनों का रिडक्शन NaBH4 से नहीं होता है, तो इस वाले पार्ट का कुछ भी नहीं होगा, वो एज it is आपको कॉपी करना है। कहां पर ये रहा CH2, फिर C वो वो CH3, तो answer is a C Calcutta. Okay चलो अभी आगे जाए। Which method is used to prepare salicylic acid from phenol? सबको पता है कॉल्बे रिएक्शन। उसके बाद which reagent is required to convert cyclohexanol, alcohol को साइक्लोहेक्सेनॉन कीटोन में कन्वर्ट करना है, तो हमारे टेक्स्ट बुक में दिया है कि यार साइक्लोहेक्सेनॉल जो है, देखो साइक्लोहेक्सेनॉल आपका ऐसा बनता है, ये बेंजीन नहीं बनाना है, राइट, साइक्लिक बनाना है, और समझ लो यहां पर मैंने OH लिखा है, तो ऑब्वियसली ये जो भी आपका कार्बन है वो 2 डिग्री, राइट, मतलब ये 2 डिग्री अल्कोहल है, और 2 डिग्री का ऑक्सीडेशन करेंगे तो ऑब्वियसली वो वहां पर कीटोन बनाएगा, मतलब प्रोडक्ट आपकी ये बनेगी। आप सोचेंगे सर हाँ ये तो हमको भी पता है, अभी फाइनल आगे बात करो। तो यहां पर क्या यूज करेंगे, देखो ये जो है वो ओजोनोलिसिस के लिए है, वहां पर ओजोनोलिसिस हो जाएगा, ये नहीं होगा, राइट, कैंसिल। डाइबल एच है, ये देखो डाइबल एच वाला जो भी पार्ट है ये रिडक्शन के लिए है, Used for the reduction, वहां पर हाइड्रोजन इंक्रीज होता है, यहां पर तो भाई ऑक्सीडेशन का प्रोसेस है, तो ये भी नहीं होगा। अभी anhydrous CrO3 and PCC, अगर एनहाइड्रस नहीं होता, सिर्फ अकेला CrO3 होता तो ये बेटर है, लेकिन यहां पर तो सिर्फ पीसीसी एक ऐसा रिएजेंट है जो 2 डिग्री अल्कोहल को कीटोन में हमें कन्वर्ट करके दे सकता है। ओके, हाँ, एनहाइड्रस नहीं होता तो चल जाता, हमारे बुक में दिया हुआ है। Which of the following acid has the highest pK? Highest pK मतलब बच्चों क्या होगा? वीकेस्ट। यहां पर हाईएस्ट है तो उसका रिवर्स मतलब वीकेस्ट एसिड आपको ढूंढना पड़ेगा। यहां पर देखो सी एन एक टाइप का विड्रॉइंग ग्रुप है, फिर यहां पर फ्लोरीन है, फिर यहां पर पूरा NO2 भी विड्रॉइंग है, और ये जो है C six H five C H two C double H, तो ऑब्वियसली ये वीकेस्ट एसिड आपका रहेगा, राइट। यहाँ पर सारे विड्रॉइंग ग्रुप है, यहाँ पर कोई विड्रॉइंग ग्रुप नहीं है। अच्छा, फिर आ, ये थोड़ा गंदा वाला है, कभी कभी ऐसे गंदे वाले रिएक्शन थोड़ा लॉजिक दिमाग लगाना पड़ता है। देखो ये जो CO2 ether, इसके बाद H3, मतलब ये पूरा ग्रिग्नार्ड वाला पार्ट है मिक्स, उसके बाद कुछ ये जो प्रोसेस हो रहा है, उसके बाद ये, चलो थोड़ा बहुत दिमाग लगाओ, कुछ भी नहीं आता है तो लेजेंड वाली टेक्निक बता देता हूं, फिर उसके बाद रियल सॉल्यूशन बताऊंगा। इसको पहचानते हो NaOH plus COO को? हाँ पहचानते भाई, ये सोडा लाइम है। क्या करता है? डीकार्बोक्सिलेशन, जो भी ओरिजिनल रिएक्टेंट रहता है वहां से एक कार्बन कम करने की वो कोशिश करता है। हाँ भाई एक कार्बन कम बनाएगा। तो देखो यहां पर C6H5, ये CO2 यहां पर ऐड हो रहा है, C6H5 मतलब ये बेंजीन रिंग, फिनाइल वाला रिंग है, वहां पर एक CO2 add होगा। मैं अभी से बता देता हूं कि यहां पर बेंजीन रिंग के ऊपर कार्बोक्सिलिक एसिड वाला पार्ट होने वाला है। उसके बाद आगे यहां पर देखो क्या प्रोसेस होती है, डीकार्बोक्सिलेशन, मतलब कार्बन कम हो रहा है। तो देखो यहां पर कोई भी देखेंगे आप, यहां पर दो कार्बन, यहां पर एक दो तीन कार्बन, कैसे हो गए मालूम नहीं, एक ही कार्बन यहां पर ऐड हो रहा है और वहां से दो कार्बन एक्स्ट्रा नहीं हो सकते। यहां पर है C6H5, उसके बाद CH2H, नहीं भाई इसका मेन काम ही है कि वो ओरिजिनल जो भी आपका ये जो कंपाउंड होने वाला है वहां से एक कार्बन तो कम करेगा। तो देखो एक सिर्फ बेंजीन ही ऐसा है कि जहां पर एक कार्बन कम हो रहा है। एक और चीज है यहां पर देखो toluene C six H five C A three, toluene भी, लेकिन यहां पर एक कार्बन तो ये कम करेगा। पूरा रिएक्शन बना के दिखाता आपको। देखो ये है आपका C6H5, फिर उसके साथ ये है आपका MgBr। इसका रिएक्शन सबसे पहले हम CO2 के साथ करवा दें, CO2 ether, okay. तो ये बनेगा ऐसे कुछ C6H5, यहां पर बीच में CO2 enter होगा, C डबल बॉन्ड O, एक सिंगल बॉन्ड बनेगा, राइट। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में देखो आप, यहां पर ये स्टेप वन है, नेक्स्ट स्टेप में आप हाइड्रोलिसिस कर रहे हो, यस, हाइड्रोलिसिस में H add होता है तो हाइड्रोजन यहां पर कनेक्ट होगा, यस। और इसका अगर आगे अभी हम NaOH and CaO के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो soda lime decarboxylation, decarboxylation में ये एक CO2 वाला पार्ट क्या होता है, रिमूव, राइट, डी कार्बोक्सिलेशन। तो बचा क्या अभी C six H five और एक हाइड्रोजन, तो इसे भी सी सिक्स एच सिक्स कर दे, तो चलो भाई सी सिक्स एच सिक्स क्लियर है। ओके, तो product is your benzene, Calcutta. चलिए अभी आगे बढ़े। Okay, which reagent is used to convert allyl alcohol to propanal. अच्छा सेम क्वेश्चन शायद रिपीट हो चुका है, मतलब हमने अभी भी थोड़ी देर पहले किया था, ये पीसीसी है। उसके बाद which compound gives Cannizzaro reaction from the following. अच्छा कैनिजारो बच्चों कौन देता है, तो ये होता है not having alpha hydrogen, not having alpha hydrogen. अच्छा कहां पर ऐसा है कि not having alpha hydrogen, ये देखो CHO, इसके साथ वाला ये कार्बन है आपका अल्फा कार्बन, इसके पास कोई भी हाइड्रोजन, यहां पर तीन अल्फा हाइड्रोजन, यहां पर दो, यहां पर एक, यहां पर कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, तो ये करेगा आपका कैनिजारो रिएक्शन। फिर which compound having maximum acidic strength. अच्छा मैक्सिमम एसिडिक स्ट्रेंथ सबको देखना पड़ेगा, देखो हर जगह पर oic acid, oic acid, oic acid, oic acid, मतलब कि सारे के सारे कार्बोक्सिलिक एसिड है। यहां पर देखो फोर मिथॉक्सी, फिर सिर्फ बेंजोइक, यहां पर टू मिथॉक्सी और यहां पर फोर नाइट्रो। अभी मैक्सिमम एसिड स्ट्रेंथ, ये देखो nitro is your electron withdrawing group. तो आपको मैंने अभी याद करवाया, बहुत सारे पहले भी वीडियोस में आपको याद करवाया, बहुत बार पढ़ाया हुआ है कि भाई डी डी याद रखना है, डोनेटिंग डिक्रीज करता है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है तो वो डिक्रीज करता है, तो विड्रॉइंग इंक्रीज करता है, that's why four nitro. So answer is a maximum acid strength होगी four nitro benzoic acid. Which of the following compound will not give iodoform by reaction with sodium hypoiodite. अच्छा देखो यहां पर ये जो है आपको आयोडोफॉर्म टेस्ट के लिए आपको सबको पता होना चाहिए, बहुत बार आपको सिखाया, अभी शॉर्ट में पढ़ा रहा हूं, डिटेल में मैंने बताया कि वो सारे वीडियोस में मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया। वो कंपाउंड्स के जिनके पास ऐसा कीटोन कि जहां पर ये वाला पार्ट हो, या तो अल्कोहल के जिनके पास इस तरह का कुछ पार्ट अभी अवेलेबल हो, किसी भी एंड से हो सकता है, लेफ्ट या राइट, तो they give, मैंने बहुत बार इसी स्टाइल से लिखवाया, दे गिव्स क्या, yellow precipitate of ये सॉरी कहाँ गया भाई, हाँ AgBr, चलो येलो प्रेसिपिटेट वो बनाता है आयोडोफॉर्म। ओके चलो, तो अभी यहाँ पर आगे देखेंगे येलो प्रेसिपिटेट बनते हैं इनके, तो कौन सा कंप, इसके पास ऐसा पार्ट है, है C H three C double bond O, yes, तो ये देगा। फिर ये देखो इस वाले पार्ट को अगर मैं देखता हूं अच्छे से तो ये है सी एच थ्री, फिर ये कार्बन, इसके साथ ओ एच, एक hydrogen, C H two C H three, right. तो देखो ये वाला पार्ट देखते हैं यहाँ पर, ये डबल बॉन्ड एच, तो ये देखो पार्ट है। फिर यहाँ पर ये वाला पार्ट तो ऑब्वियसली ये भी है। फिर यहाँ पर देखेंगे आप तो ये वाला एंड देखो, हाँ तो ये भी देगा। अभी यहाँ पर एक मिस्टेक, ये हमारी प्रिंटिंग मिस्टेक कह लो कि ये सी एच टू एक्चुअली में ऐसा है, सी एच थ्री आप ओरिजिनल पेपर में देख लेना, मैंने ये क्वेश्चन देखा था, मुझे समझ में आ गया यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक है। तो देखो यहाँ पर सी ओ जो है आपका कीटोन वाला पार्ट, वो किसी भी एंड से C H three C double bond O इस तरह से सेट नहीं हो रहा है, तो आंसर is this. Okay, क्योंकि यहां पर पूछा है will not give iodoform. अच्छा, what will be the main product in the following reaction? OH delta, याद करो कौन सा है आपका अल्डोल कंडेंसेशन। यहां पर दो अलग अलग कंपाउंड है, तो क्रॉस अल्डोल में यहां पर ये जो वाला सबसे पहला वाला कंपाउंड, इसको मैं देखो ऐसा एग्जैक्टली मैंने आपको स्टाइल सिखाया हुआ है, यहां से आपको यहां तक कॉपी करना है। तो देखो ये स्टाइल है ऐसा, ये हमने यहां से यहां तक इस पार्ट को कॉपी किया, जो भी है वो as it is C H लिखो। उसके बाद जो नेक्स्ट वाला कंपाउंड है ये उसका अल्फा कार्बन है, हाँ भाई, तो उसके अल्फा कार्बन से दो हाइड्रोजन, यहां से ऑक्सीजन माइनस एच टू ओ, तो बचा क्या अल्फा कार्बन से दो हाइड्रोजन गए, अभी एक हाइड्रोजन, तो इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड सी एच और उसके साथ सी एच ओ। कहां पर ऐसा देखो तो ये रहा आपका सी एच है, benzene ring C H double bond C H C H O, C double H है, यहां पर सी एच ओ सॉरी सी एच ओ ही रहता है, तो आंसर is a B Bombay. चलो, विच इज द इनकरेक्ट, थोड़ा शांति से पढ़ना, incorrect order of acid, incorrect order of increasing acid strength for the following. अच्छा, इन दोनों को कंपेयर करेंगे तो यहां से यहां पर भी फ्लोरीन है, यहां पर भी फ्लोरीन, लेकिन ये सेकंड वाले कार्बन पर है, ये सॉरी फर्स्ट वाले कार्बन पर है, सेकंड वाले कार्बन पर, तो ऑब्वियसली ये सही है। फिर यहां पर देखो फर्स्ट वाले कार्बन पर फ्लोरीन है, यहां पर क्लोरीन है, तो फ्लोरीन ज्यादा रहता है, मोर विड्रॉइंग स्ट्रेंथ, तो ये भी सही है। फिर यहां पर देखो सेकंड वाले कार्बन सॉरी फर्स्ट वाले कार्बन पर ही सी डबल एच के नेक्स्ट वाले कार्बन पर समझ लो क्लोरीन है, यहां पर कुछ नहीं है, तो ऑब्वियसली ये भी सही है। लेकिन यहां पर मिस्टेक ये है कि करेक्ट ऑर्डर क्या है आपका, तो फॉर्मिक एसिड सबसे ज्यादा, उसके बाद आपका ये बेंजोइक एसिड एंड उसके बाद आपका एसिटिक एसिड। ये बहुत बार आपको सिखाया हुआ, राइट। तो दिस इज द करेक्ट, तो योर आंसर इज दिस, क्योंकि इनकरेक्ट पूछा है आपको। ओके, चलो आगे जाए। Which of the following compound is a, chapter number 13 में भी हम आ चुके हैं, लीस्ट बेसिक स्ट्रेंथ। इनमें से किसका बेसिक स्ट्रेंथ लिस्ट है? तो बेसिक स्ट्रेंथ जो भी बच्चे है उसका ऑर्डर आप सबको पता है, 3 डिग्री में सबसे ज्यादा रहता है, then 2 degree, then 1 degree, then NH3 and उससे भी कम रहता है एनिलीन आपका, राइट। ओके चलो, तो यहां पर देखेंगे, आ, ये है आपका, ये देखो 2 डिग्री, राइट, ये है आपका 1 डिग्री, फिर ये भी आपका 1 डिग्री और ये आपका एमोनिया। लेकिन यहां पर देखो ये एनिलीन है आपका, तो आंसर आपका बनेगा बी बॉम्बे। अगर इनको ऑर्डर वाइज अरेंज करने जाएंगे तो सबसे ज्यादा आपका आंसर, करेक्ट आंसर ये सी सबसे ज्यादा रहेगा, उसके बाद आपका डी आएगा, उसके बाद आपका NH3 रहेगा और उसके बाद B Bombay according to this. Okay, तो ऐसे भी असेंडिंग डिसेंडिंग में भी आपको पूछ सकते हैं। चलो आगे। अच्छा, the source of nitrogen in Gabriel synthesis. अच्छा, गैब्रियल सिंथेसिस का सबसे डेंजर वाला जो पार्ट है वो सबसे पहले जो थैलीमाइड होता है ना वो है। अच्छा, थैलीमाइड कैसा था देखते हैं, याद होना चाहिए यार। Yes, this is your phthalimide. ये ऐसे होता है थैलीमाइड आपका, C double bond O, C double bond O और यहां पर ये एन एच होता है। तो ये है, this is the main source of nitrogen. तो देखो यहां पर KCN नहीं चलेगा, NaN3 तो भाई दूर दूर तक नहीं है, ये भी नहीं है। तो यहां पर हाइड्रोजन की जगह पर नेक्स्ट स्टेप में आप देखेंगे पहला रिएक्शन होता था आपका KOH का साथ, और यहाँ हाइड्रोजन और K इंटरनली चेंज होकर यहां पर K बनता था, राइट। तो this is the source of nitrogen in Gabriel synthesis, यहां से नाइट्रोजन निकलता है। ओके, फिर 2 degree amine is obtained by reduction of which compound. Okay, अच्छा 2 डिग्री अमाइन, देखो 2 डिग्री अमाइन आंसर है आपका आइसोनाइट्राइल। कैसे? 2 degree amine is obtained by reduction of iso, ये आइसोनाइट्राइल मतलब ये हुआ R N triple bond C, इसका अगर हम रिडक्शन करवाते हैं तो ये प्रोडक्ट बनती है आपकी आर, फिर एन एच और साइड में ये बनता है आपका सी ए थ्री। बैलेंस के लिए बता देते हैं, यहाँ पर ऐसे 4 हाइड्रोजन लेना रहता है, तो 4 हाइड्रोजन में से ये 3 हाइड्रोजन इसके साथ जाते हैं, एक हाइड्रोजन यहाँ इसके साथ जाता है, तो आपका ये जो भी प्रोडक्ट बना वो 2 डिग्री वाला बना, right. So answer is iso nitrile. बाकी नाइट्राइल का करेंगे तो प्राइमरी, नाइट्रो का एमाइड का सब जगह पर NH2 बनता है प्राइमरी, तो ये 2 डिग्री वाला बना।
Hinsberg reagent do not react with, अच्छा थ्री डिग्री के साथ वो रिएक्शन नहीं करता है, तो यहां पर देखो ये ओनली थ्री डिग्री एमाइन। फिर which product is obtain by nitration of aniline, aniline का नाइट्रेशन करेंगे तो क्या बनेगा? अच्छा आपने देखा होगा एनिलीन का नाइट्रेशन करते हैं तो तीन प्रोडक्ट बन रही थी, ऑर्थो पर भी कभी मतलब NO2 होता था, फिर मेटा पर भी है। एक्चुअली में तो ऑर्थो एंड पैरा पर ही होना चाहिए, क्योंकि NH2 जो है आपका बेंजीन रिंग के ऊपर, एनिलीन मतलब बेंजीन रिंग के ऊपर NH2 होता है, तो it is a ortho para directing. तो एक बार ऑर्थो पर तो होता ही है भाई, पैरा पर भी होता ही है, लेकिन बीच में जो एक एनिलीनियम आयन फॉर्म होता है, एनिलीनियम आयन से इतना ज्यादा केमिस्ट्री मत बोलो, एनिलीनियम आयन मतलब ये हुआ बेंजीन रिंग के ऊपर NH3 और ये plus, and this is your meta directing. इसका नाइट्रेशन होने की वजह से मेटा पोजीशन पर भी NO2 जाता है। उसमें आप देखिएगा परसेंटेज के साथ तीन प्रोडक्ट्स आपको बुक में दिए हुए हैं, तो ऑल ऑफ the above, तो your answer is a B, sorry Delhi, all of the above. How many number of isomer for the compound having molecular formula C3H9N? अच्छा कितने आइसोमर्स बन सकते हैं देखते हैं। चलिए सबसे पहले सिंपल वाला CH3 CH2 2 NH2। अच्छा अभी NH2 को चेंज करते हैं, CH3 ये CH, फिर NH2 नीचे ले गए, ये CH3 एक, ये दो, और एक ऑप्शन ऐसा है क्योंकि अभी यहाँ पर और कुछ तीन ही कार्बन है, तो ऐसा हो सकता है CH3 NH sorry CH2 NH CH3। तो ये तीन मतलब आपका आंसर होगा बी बॉम्बे। यहाँ और कुछ वैरायटी अभी बनाने की चांसेस पॉसिबिलिटी है नहीं। चलिए for sorry from which of the following reaction primary amine is produce. Primary amine कहां पर? रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल कंपाउंड। अच्छा रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल कंपाउंड मतलब आपका CN है, ऑब्वियसली इसका रिडक्शन करता है तो वो बनता है NH2, तो ये हुआ आपका प्राइमरी। फिर रिडक्शन ऑफ एमाइड, अच्छा ये CONH2 का रिडक्शन करते हैं तो ऑब्वियसली यहां पर भी देखो R थोड़ा और इजी, अच्छा आपको समझ में आया ऐसा लिख देते हैं, मतलब डिटेल में लिख देते हैं आर, तो ये प्रोडक्ट आपका बनता है R C H two N H two, तो ये हुआ आपका वन डिग्री। फिर अगर ये ऐसे है तो यहां पर भी आर फिर C H two N H two, तो ये भी हुआ आपका वन डिग्री। फिर हॉफमैन ब्रोमाइड, ये तो भाई फेमस ही इस चीज के लिए कि भाई यहां पर भी क्या बनता है वन डिग्री, वहां पर सबसे पहले फर्स्ट लाइन में ही लिखा हुआ है। हाँ यहां पर हॉफमैन ब्रोमाइड में आपको पता है कि हम स्टार्ट करते हैं एमाइड से, वहां से एक कार्बन कम वाला आपका जो भी है प्रो सॉरी प्राइमरी एमाइन बनता है अबव ऑल रिएक्शन, तो आंसर is a D.
ऊपर वाले सभी रिएक्शन से प्राइमरी एमाइन प्रोड्यूस होता है। Okay, identify the compound C from the following. हाँ, स्टार्ट होता है चैप्टर 12 से, फिर ये चैप्टर नंबर 13 में एंटर हुआ। देखो तो ये जो भी आपका कंपाउंड जब NH3 को देखते हो तो ये बनता है आपका CH3 amide CO NH2। इसके बाद इसको पहचानो, हॉफमैन ब्रोमाइड है। हॉफमैन ब्रोमाइड में मैंने आपको याद करवाया, ये वाला जो भी पार्ट है उसको आपको ड्रॉप करना है, रिमूव करना है। तो ये बना एमाइन CH3 NH2। और नेक्स्ट आगे इसका रिएक्शन करवाते हैं NaNO2 के साथ। अच्छा, NaNO2 के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो देखिए Na plus NO2 minus, आगे NaNO2 plus के बाद नेक्स्ट स्टेप जो भी आपका होगा इसमें ऑब्वियस साथ में समझ लेना हाइड्रोलिसिस भी है। तो क्या बनेगा आपका, देखिए CH3। एक और चीज यहां पर एक हाइड्रोजन सॉरी एक कार्बन मैंने ड्रॉप कर दिया, और जो भी सारे ऑप्शंस दिए डायरेक्टली पता ये चलता है कि यहां पर देखो दो कार्बन है, यहां पर भी दो, यहां पर भी दो, हर जगह पर दो कार्बन है। ये आपने देखा हुआ है कि यहां पर ये जो बनता है ना वो आपका अल्कोहल बनता है, हमारे बुक में रिएक्शन दिया हुआ है, राइट। लेकिन अल्कोहल दो तरह के, दो कार्बन वाले और एक कार्बन वाला। तो दो कार्बन एंड एक कार्बन वाला जो भी आपका अल्कोहल है, यहां पर आपका जो फाइनल अल्कोहल बनेगा वो एक कार्बन वाला बनेगा, क्योंकि यहां पर बीच में हॉफमैन ब्रोमाइड वाला जो पार्ट है वहां से क्या होता है, एक सीड ओ ये तो रिमूव हो जाता है, तो एक कार्बन गया, तो लास्ट में जो भी आपका अल्कोहल बना वो क्या बनेगा, एक कार्बन वाला अल्कोहल। ओके बच्चों, तो बस अभी हमने लास्ट थ्री इयर्स के गुजसेट के पीवाईक्यूज कंप्लीट किए, पूरा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। बस इसके हाँ इतना मत समझना कि भाई पूरा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री इसमें ही आ गया, लेकिन हमारी एक कोशिश है आपको हेल्प करने की, और एक ही चीज दो बार, चार बार, दस बार पढ़ाने की जरूरत नहीं पड़ती है, उसको देखने की जरूरत पड़ती है। तो जिन बच्चों को लगता है कि यार हाँ सर ने काफी अच्छा पढ़ा लेकिन मेरा कॉन्सेप्ट कुछ पार्ट वीक है, तो ऑब्वियसली मेरा मतलब आपका, राइट, हाँ तो कॉन्सेप्ट पार्ट अगर आपका वीक है तो कोई बात नहीं, चिंता की जरूरत नहीं है। शायद बहुत बच्चे ऐसे भी है कि लास्ट अभी 10-15 दिन में ही हमारे चैनल पर बहुत सारे नए बच्चे आए, तो उन्होंने पहले जो भी हमने एमसीक्यू सीरीज अपलोड की थी वो सारी चीजें नहीं देखी है, तो आप शायद इस वीडियो को पूरा डिटेल में अच्छे से नहीं देखेंगे, दो बार रिपीट करके नहीं देखेंगे तो चलेगा, लेकिन इंडिविजुअल जो चैप्टर 10, 11, 12, 13 के जो इंडिविजुअल वीडियोस हमने अपलोड किए उनको देखना, वो सारे गुजरात बोर्ड कहो या गुजसेट के कहो, सारे कॉन्सेप्ट उसमें आपके उसमें कवर हो जाएंगे और इस वीडियो से भी ज्यादा उसमें आपको बेनिफिट हो जाएगा। ओके बच्चों, तो ये हमने पूरा ऑर्गेनिक खत्म किया। इसके बाद अभी हम नेक्स्ट लाएंगे चैप्टर नंबर 14, 15, 16 का वीडियो, तो आप इसको अच्छे से पढ़िए, वो सारे वीडियोस को देखिए, फिर अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करिए, लाइक करिए, दूसरों फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, राइट। और मिलते नेक्स्ट अभी चैप्टर नंबर 14, 15, 16 के वीडियो के साथ, रेडी। तब तक के लिए tata, bye bye, have a nice day.